बड़ा खेल करना है, नीतीश कुमार को साइड कर देना है। साइड कैसे होंगे और उसके बाद बिहार को एक नया मुख्यमंत्री भी देना है कि क्या chirag paswan भविष्य के CM हो सकते हैं। अब देखिए, इस पर भी इस पर भी काफी चर्चा है कि अगर 36 विधायक जदयू के टूट कर आते हैं BJP के साथ, मांझी जी के चार विधायक रहते हैं, एक निर्दलीय रहता है, तो इसके बाद जो काम होगा बिहार में वो यही होगा कि लोजपा रामविलास जो पार्टी है उसका विलय भारतीय जनता पार्टी के साथ हो सकता है। chirag paswan को भारतीय जनता पार्टी जो है वो अगला मुख्यमंत्री बिहार का प्रोजेक्ट कर सकती है। देखिए, Ashok Choudhary जो हैं वो कुछ खेल इसमें कर सकते हैं। कहा तो ये भी जा रहा है कि Ashok Choudhary 36 विधायकों को जो शिफ्ट कराना है BJP की तरफ, उसमें बड़ी भूमिका निभा रहे हैं Ashok Choudhary. चेतावनी है कि बिहार में chirag paswan ही वो नेता हो सकते हैं जो लालू यादव के बेटे तेजस्वी को टक्कर दे सके, क्योंकि जिस तरीके से ते-, तेजस्वी का कद बढ़ रहा है BJP के नेताओं में, और खासकर बिहार कैडर की मैं बात कर रहा हूं, किसी में उस तरीके का कैलिबर नहीं दिखता जो तेजस्वी को काउंटर कर सके। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का The Bihar Top के इस खास सेगमेंट में। बिहार की राजनीति में एक बड़ा, एक बड़ा उथल-पुथल होने जा रहा है। इसका आभास धीरे-धीरे पटना से लेकर दिल्ली के राजनीतिक गलियारों में जो लोग बैठे हैं, मीडिया के गलियारों में जो बड़े और वरिष्ठ पत्रकार बैठे हैं, उन तक भी ये खबर अब पहुंचने लगी है। खबर क्या है, विस्तार से इस वीडियो में उस पर हम चर्चा करेंगे। बिहार में और पूरे देश में लोकसभा का चुनाव चल रहा है, लेकिन देखिए लोकसभा के चुनाव के बीच चर्चा बिहार विधानसभा पर भी हो रही है, और ना सिर्फ पटना में बल्कि दिल्ली तक इसकी गूंज है। क्या खबर है? 1 जून को सातवें चरण का मतदान होना है और 4 जून को परिणाम आएगा। मतलब देश का अगला वजीर कौन होगा, देश का अगला प्रधानमंत्री कौन होगा, ये 4 जून को पता लग जाएगा। लेकिन उसके बाद बिहार विधानसभा में बड़ा उलटफेर देखने को मिल सकता है। देखिए, सबसे पहले वीडियो के शुरुआत में ही आपको इस बात से हम अवगत करा दें कि हमारा कोई दावा नहीं है। जो खबर दिल्ली से उड़ते उड़ते पटना पहुंच रही है, पटना के BJP नेताओं के बीच जिस बात की चर्चा है, राजद के सूत्र जिस बात पर मुहर लगा रहे हैं, वो खबर आपसे हम साझा कर रहे हैं। खबर तो इतनी बड़ी है कि बिहार की राजनीति में भूचाल ला देगी अगर ऐसा होता है तो। सबसे पहले बिहार विधानसभा में जो कुल संख्या है उस पर हम बात कर ले। 134 विधायकों के साथ एनडीए की सरकार बनी हुई है। कुल सीटों की बात करें तो 243 है। अब देखिए, जो 134 विधायक हैं उसमें 85 विधायक तो सिर्फ BJP के हैं। इसके अलावा 44 विधायक जो हैं वो जनता दल यूनाइटेड के हैं, 4 विधायक हिंदुस्तान अवाम मोर्चा यानी जीतन राम मांझी की पार्टी के हैं और एक निर्दलीय विधायक हैं। इस आंकड़े को अगर हम जोड़ते हैं तो वो आंकड़ा 134 हो जाता है। आपको याद होगा 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट हुआ था, कई विधायक BJP में सम्मिलित हो गए थे, जिसमें मोहनिया की विधायक संगीता कुमारी से लेकर कई ऐसे लोग थे जो बीजेपी की सदस्यता ले लिए थे। अब मसला समझिए कि खेल होगा क्या और कैसे होगा। देखिए, जो खबर आई है, खबर तो इतनी बड़ी है और थोड़ा चौंकाने वाला भी है। कहा जा रहा है, जो सीनियर से सीनियर पत्रकार हैं वो इस बात को कह रहे हैं कि दिल्ली का एक लॉबी है भाजपा का, जो इस पर चर्चा कर रहा है कि बिहार में जैसे ही लोकसभा चुनाव परिणाम आएगा उसके बाद विधानसभा में भी खेल करना है, बड़ा खेल करना है, नीतीश कुमार को साइड कर देना है। साइड कैसे होंगे और उसके बाद बिहार को एक नया मुख्यमंत्री भी देना है। देखिए, बड़ा अस्थिरता और गंभीरता से इस खबर को हम बता रहे हैं, गौर से आप सुनिएगा। कहानी ऐसा है कि बिहार में बीजेपी के जो पिचासी विधायक हैं उनके साथ जनता दल यूनाइटेड के 36 विधायक जो हैं, ये आंकड़ा भी आया है सामने, वो भी आपसे हम बता रहे हैं, 36 विधायक टूट सकते हैं, टूटकर समर्थन दे सकते हैं बीजेपी को। तो पिचासी में अगर आप 36 जोड़ दीजिएगा तो ये आंकड़ा लगभग लगभग 121 के आसपास आ जाता है। उसमें आप चार विधायक जीतन राम मांझी के जोड़ दीजिए और एक निर्दलीय सुमित सिंह को जोड़ लीजिए, तो ये आंकड़ा लगभग 126 चला जाता है, जो कि बहुमत के से पार हो जा रहा है, 122 का बहुमत होता है। अब एक और खेल समझिए, हमने सुबह एक वीडियो किया था जिसमें हमने आपको बताया भी था कि क्या chirag paswan भविष्य के CM हो सकते हैं। अब देखिए, इस पर भी इस पर भी काफी चर्चा है कि अगर 36 विधायक जदयू के टूट कर आते हैं बीजेपी के साथ, मांझी जी के चार विधायक रहते हैं, एक निर्दलीय रहता है, तो इसके बाद जो काम होगा बिहार में वो यही होगा कि लोजपा रामविलास जो पार्टी है उसका विलय भारतीय जनता पार्टी के साथ हो सकता है। यह सबसे बड़ी खबर है। LJP(R) लोजपा रामविलास जो पार्टी है, chirag paswan जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, पांच सीट पर चुनाव लड़ रही है पार्टी, समस्तीपुर से शांभवी चौधरी जिसके लिए आज खुद नरेंद्र मोदी वोट मांगे हैं, वैशाली से वीना सिंह लड़ रही हैं, हाजीपुर से खुद Chirag लड़ रहे हैं, आ, उसके अलावा खगड़िया से राजेश वर्मा लड़ रहे हैं। उस पार्टी के जो नेता हैं chirag paswan, वो अपना विलय करा सकते हैं बीजेपी में। और विलय क्यों होगा? विलय इसलिए होगा क्योंकि chirag paswan को भारतीय जनता पार्टी जो है वो अगला मुख्यमंत्री बिहार का प्रोजेक्ट कर सकती है। देखिए, इसकी चर्चा हो रही है, हम किसी खबर का कोई आ, मतलब पुष्टि नहीं करते हैं, चर्चा इसकी बड़ी जोर शोर से है। दिल्ली से पटना तक इसका चर्चा है, अब पटना में तो खूब चर्चा है, दिल्ली में भी इसकी चर्चा अब हो रही है। chirag paswan को बिहार का अगला मुख्यमंत्री के तौर पर बीजेपी प्रोजेक्ट करने का प्लानिंग कर रही है। और देखिए, इसका इंडिकेशन उसी दिन से मिल रहा है जिस दिन से chirag paswan को पांच सीटें दी गई। मैंने कई बार इस बात को दोहराया है कि भाई chirag paswan के साथ बीजेपी जितना कॉम्प्रोमाइज की और जितना उनको तवज्जो दिया गया, जितनी उनकी प्रायोरिटीज तय की गई बीजेपी की तरफ से, वो खुद से एक बड़ा संकेत है कि बिहार में बीजेपी Chirag को कहां देख रही है। साथ ही साथ chirag paswan जो है वो मुखर होकर तीन साल से बीजेपी के पक्ष में, और हर वो पार्टी जो बीजेपी के खिलाफ रही उसके खिलाफ मुखरता से उन्होंने अपना आवाज उठाया। तो और देखिए इसमें एक और खेल है, इसमें एक और खेल है, इसमें भी चर्चा हम कर ही देते हैं। Ashok Choudhary का भी इसमें चर्चा हो रहा है कि Ashok Choudhary जो हैं वो कुछ खेल इसमें कर सकते हैं। कहा तो ये भी जा रहा है कि Ashok Choudhary 36 विधायकों को जो शिफ्ट कराना है बीजेपी की तरफ, उसमें बड़ी भूमिका निभा रहे हैं Ashok Choudhary, ये खबर भी है। तो बिहार का अगला मुख्यमंत्री बजाबते chirag paswan और उप मुख्यमंत्री के तौर पर Ashok Choudhary का नाम चल रहा है। अब कितनी सच्चाई है इस खबर में ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा, लेकिन इसकी चर्चा बड़ी जोर शोर से है। इसके साथ इसके साथ एक और जानकारी आपको हम दे ही देते हैं। भारतीय जनता पार्टी जो है, चार देखिए चार जून को जब लोकसभा का चुनाव परिणाम आएगा और उसके बाद कुछ ही दिनों, मतलब जून के महीने में ही यह खेल हो सकता है बिहार में कि बीजेपी जदयू के विधायकों को तोड़े। और इसके साथ एक और खबर है, जनता दल यूनाइटेड के जो सांसद जीत रहे हैं उसमें भी एक बड़ा लॉबी ऐसा है, देखिए चुनाव का पहले से भी इसकी चर्चा थी, जो टूट कर बीजेपी के साथ जा सकती है और ये बड़ा संख्या होगा, मतलब उसमें भी दो तिहाई का आंकड़ा हो सकता है। मान लीजिए दस अगर जीतते हैं जदयू के सांसद बिहार में, तो उसमें छह से सात ऐसे सांसद होंगे जो टूट कर बीजेपी ज्वाइन कर सकते हैं, या ये भी हो सकता है कि उससे संख्या ज़्यादा हो जाए, क्योंकि जब पार्टी टूटती है, भड़बड़ाती है, तो फिर बड़ा बड़ा उलटफेर होता है। ये पूर्व में भी देखा गया है। Ashok Choudhary को डिप्टी CM बनाने पर भी चर्चा है, थोड़ा चौंकाने वाला खबर है, लेकिन ये खबर है और इसकी चर्चा हो रही है। chirag paswan को बिहार का अगला मुख्यमंत्री के तौर पर प्रोजेक्ट करना बीजेपी के लिए मास्टर स्ट्रोक भी हो सकता है। कारण जिस वैसे जिस मतलब वैसे क्लास की बात जो लालू यादव करते रहते हैं समाजवाद के नाम पर, जो, जो पिछड़ा है, दलित है, अनुसूचित जाति, जनजाति, उसको बिहार का नेतृत्वकर्ता बनाकर बीजेपी एक बड़ा मैसेज पूरे नॉर्थ इंडिया में दे सकती है और उसका सबसे सुटेबल चेहरा जो है वो chirag paswan ही है। इसके अलावा तेजस्वी यादव, देखिए तेजस्वी यादव का परफॉर्मेंस जिस तरीके से हुआ है पिछले बीते छः आठ महीने में, जिस तरीके से उन्होंने काम किया, बतौर उप मुख्यमंत्री रहते, फिर नेता प्रतिपक्ष रहते और अब लोकसभा चुनाव में, वो भी बीजेपी के लिए कहीं ना कहीं खतरे का निशानी है। एक एक चेतावनी है कि बिहार में chirag paswan ही वो नेता हो सकते हैं जो लालू यादव के बेटे तेजस्वी को टक्कर दे सके, क्योंकि जिस तरीके से ते, तेजस्वी का कद बढ़ रहा है बीजेपी के नेताओं में, और खासकर बिहार कैडर की मैं बात कर रहा हूं, किसी में उस तरीके का कैलिबर नहीं दिखता जो तेजस्वी को काउंटर कर सके। एकमात्र एक नेता है, वो नेता chirag paswan है, युवा है, कुशल वक्ता है, अच्छे नेतृत्व करता है और इसके साथ ही साथ जमीनी पकड़ भी उनकी अच्छी मानी जाती है। तो पूरे दलित वोट को कंसोलिडेट करने के लिए, एक तरफा करने के लिए ये मास्टर स्ट्रोक बीजेपी जो है वो खेल सकती है। इस पर काफ़ी चर्चा हो रही है। अब देखिए सच्चाई क्या है ये तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन सूत्र बड़े और बड़ा विश्वस्त सूत्र जो हैं, मतलब एकदम क्रेडिबल, मैंने पहले भी कई से खबर किए हैं, जिन सूत्रों के हवाले से खबर आया है सही भी हुआ है, वैसे लोग इस खबर पर मुहर लगा रहे हैं, इस बात की पुष्टि कर रहे हैं कि ये खेल बिहार में भाजपा कर सकती है। देखिए नीतीश कुमार की जो स्थिति है, चाहे राजनीतिक स्थिति हो या उनकी शारीरिक क्षमता की ही बात की जाए, जो उम्र के जिस तकाजे पर वो खड़े हैं, अभी हाल ही में वो विदेश भी गए थे अपने मेडिकल चेकअप के लिए, ऐसे में बिहार नीतीश से शायद नहीं संभल रहा है और ये बात बीजेपी अच्छे से जानती है। बीजेपी से अच्छा से इस बात को कोई नहीं जानता है, क्योंकि बीजेपी ने सबसे लंबा समय नीतीश के साथ बिहार में गुजारा है। तो ऐसे में नीतीश कुमार, और दूसरी बात कि नीतीश कुमार 2025 में भी सीएम का कुर्सी तो छोड़ेंगे नहीं, ये बात बीजेपी को अच्छे से पता है कि जब तक नीतीश रहेंगे तब तक सीएम वही बनते रहेंगे और सीएम नीतीश सीधे तरीके से कुर्सी छोड़ने वाले भी नहीं हैं जब तक उनके साथ कुछ इस तरीके का काम ना किया जाए, जिसकी चर्चा मैं मैंने इस वीडियो में किया कि उन्हें हटाना ही पड़ेगा, स्वेच्छा से नीतीश कुमार जो है वो कुर्सी नहीं छोड़ने जा रहे हैं। तो उसके लिए सबसे जो मुफीद प्लान है वो यही है कि 36 विधायक जदयू के बीजेपी के साथ आएंगे, चार मांझी जी के रहेंगे, एक निर्दलीय, 126 का आंकड़ा होगा। चिराग अपनी पार्टी का विलय करा लेंगे भाजपा में, तो लोकसभा सांसदों की संख्या भी बढ़ जाएगी बीजेपी की, और साथ ही साथ साथ ही साथ बिहार को एक ऐसा युवा मुख्यमंत्री भी मिल जाएगा जिसकी राजनीतिक क्षमता पर और जिसके बैकग्राउंड पर, चूंकि रामविलास पासवान का भी मैंने चर्चा किया कि 2005 में उन्हें एक मौका मिला था फरवरी के माह में, जब उनके पास 29 विधायक थे, किंग मेकर के रूप में थे, लेकिन वो सीएम नहीं बन पाए। तो क्या chirag paswan उस सपने को अब सच करने जा रहे हैं? क्या बीजेपी सच में चिराग को इतना अधिक प्रायोरिटी देने वाली है, इतना अधिक तवज्जो कि वह बिहार ही सौंपने जा रही है? इस खबर पर कब मुहर लगेगा या नहीं लगेगा ये तो समय बताएगा, लेकिन इसकी चर्चा बड़ी जोर शोर से है। आपके भी जो सूत्र होंगे आप पता कर सकते हैं। दिल्ली से पटना तक हड़कंप इस बात को लेकर मचा हुआ है कि आखिर बिहार की राजनीति में 4 जून के बाद होने क्या जा रहा है। फिलहाल इस खबर में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।